Hello friends, welcome to A24 Knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडियन पोस्ट ऑफिस भारतीय डाक विभाग GDS online form 2021 के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर इंडियन पोस्ट जीडीएस ग्रामीण डाक सेवक की जो वैकेंसी इनवाइट की गई है, ये आपके आंध्र प्रदेश, दिल्ली और तेलंगाना तीन सर्किल में इनवाइट की गई है। आंध्र प्रदेश में बाईस सौ छियानवे पोस्ट के लिए आवेदन मांगे गए हैं, दिल्ली में दो सौ तैंतीस, तेलंगाना में ग्यारह सौ पचास। तो तेलंगाना और दिल्ली का फॉर्म फिलअप का वीडियो अवेलेबल है, आप जो डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहां पर जाकर डिटेल्स को चेक कर सकते हैं। अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। साथ में फ्रेंड्स यहां पर हम बात करेंगे आंध्र प्रदेश के बारे में। तो फ्रेंड्स आंध्र प्रदेश में जो वैकेंसी निकाली गई है, इसमें friends tenth class pass out candidate applicable है अप्लाई करने के लिए। और यहाँ पर सबसे कंडीशन जो होती है ग्रामीण डाक सेवक में अप्लाई करने की, वो ये होती है कि जहाँ से भी आप अप्लाई कर रहे हैं वहाँ की जो स्टेट लैंग्वेज है, लोकल लैंग्वेज है, वो आपने एज ए सब्जेक्ट पढ़ी हो। तो आंध्र प्रदेश की जो स्टेट लैंग्वेज है वो तेलुगु है, और ऐसे ही तेलंगाना की भी जो लोकल लैंग्वेज है वो तेलुगु है। तो आपने तेलुगु एज ए सब्जेक्ट पढ़ा है टेंथ में, तो आप एप्लीकेबल हैं आंध्र प्रदेश एंड तेलंगाना में। और दिल्ली में हिंदी आपको चाहिए एज ए सब्जेक्ट, तो दिल्ली अगर आपके पास हिंदी है तो आप दिल्ली में अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स अप्लाई करने का प्रोसेस जो है वो सेम रहता है, जैसे दिल्ली के लिए हमने अप्लाई किया, जैसे हमने तेलंगाना के लिए अप्लाई किया, सेम प्रोसेस आपका रहेगा। कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं वीडियो में आपको पहले ही प्रोवाइड कर चुका हूं। फिर भी फिर भी फ्रेंड्स शॉर्ट में यहां पर बात करेंगे कैसे आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। अब यहाँ पर फ्रेंड्स इस वीडियो में बात करते हैं सबसे पहले रजिस्ट्रेशन की। रजिस्ट्रेशन हर किसी को नहीं करना है। अगर आप पहले से रजिस्टर हैं इंडियन पोस्ट ऑफिस पर तो आप डायरेक्टली पेमेंट कर सकते हैं। अगर आप पेमेंट आपका एप्लीकेबल है, जो कि general, OBC, EWS, male candidate के लिए रहेगा। Female candidate, SC ST candidate या पीएच कैंडिडेट के लिए फीस नहीं है, वो डायरेक्टली अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक कर सकते हैं। अब जो यहाँ पर रजिस्टर नहीं है, पहली बार रजिस्ट्रेशन करेंगे, उनके लिए ऑप्शन है यहाँ पर नाम का। तो टेंथ क्लास सर्टिफिकेट के according applicant name and father name आपको एंटर करना है। और इसके बाद आपका टेन डिजिट का मोबाइल नंबर आपको देना है। Mobile number active and valid होना चाहिए, क्योंकि अप्लाई करते वक्त एक ओटीपी आती है, वो ओटीपी आपको वेरीफाई करनी होगी। इसके बाद ट्वेल्व डिजिट का आधार कार्ड नंबर, आपकी active and valid mail ID, इसके बाद आपका डीओबी मतलब डेट ऑफ बर्थ, तो आपका जेंडर क्या है वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है, आपकी कम्युनिटी क्या है वो आपको यहाँ सेलेक्ट करना है, कम्युनिटी सर्टिफिकेट भी आपको अपलोड करना होगा। इसके बाद अगर आप जनरल कैंडिडेट हैं तो आपको ऑप्शन मिलेगा ईडब्ल्यूएस का। अगर आप ईडब्ल्यूएस में नहीं आते हैं तो नो कर सकते हैं, पर अगर आते हैं तो आपको यस करना होगा। और ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट अवेलेबल है, अपलोड करने के लिए नहीं है, यस या नो आप कर सकते हैं। नो करने पर या यस करने पर तो दोनों ही कंडीशन में आपको फॉर्म फिल करते वक्त ये अपलोड करना ही होगा, इसलिए आप यहाँ पर यस करके सर्टिफिकेट कब तक वैलिड है उसकी जानकारी देंगे।
पीएच सर्टिफिकेट अगर आपके पास है, पीएच कैंडिडेट अगर आप हैं तो यस कर सकते हैं। टाइप ऑफ डिसेबिलिटी आपको सेलेक्ट करनी है, जिसमें सबसे पहले कैटेगरी ए है तो ए की सब कैटेगरी आपको मिल जाएगी, कैटेगरी बी की सब कैटेगरी मिल जाएगी। तो आपकी जो भी सब कैटेगरी है उसके अकॉर्डिंग आपकी कैटेगरी आप सेलेक्ट करके यहाँ से आपकी सब कैटेगरी सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद है सर्किल, कहाँ से आपने इसको पास किया है। अब आप यहाँ पर ध्यान रखिएगा, अगर आपने उस स्टेट की लोकल लैंग्वेज पढ़ी है एज ए सब्जेक्ट तो ही फ्रेंड्स आप इसमें एप्लीकेबल होते हैं। अब दिल्ली की मान लीजिए बात करें तो दिल्ली के में हिंदी है, तो हिंदी आपने जहां जहां भी हिंदी पढ़ाई जाती है, आपके पास सब्जेक्ट है टेंथ में, तो आपने किसी भी स्टेट से की हो कोई फर्क नहीं पड़ता, आप अप्लाई कर सकते हैं। अब आंध्र प्रदेश की बात करें तो फ्रेंड्स आपने तेलुगु एज ए सब्जेक्ट पढ़ा होना चाहिए। अगर आप किसी भी स्टेट के निवासी हैं पर तेलुगु आपने पढ़ा है एज ए सब्जेक्ट तो आप इसमें एप्लीकेबल हो जाते हैं। इसके बाद ईयर ऑफ पासिंग आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर है कि आपने जो एग्जाम है टेंथ का, या आपने सप्लीमेंट्री में पास किया है, फर्स्ट टाइम में पास किया है, उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर इसको सेलेक्ट करेंगे। आपको साइकिल बाइसिकल चलाना आता है नहीं आता है, अगर आप एम्प्लॉयड हैं तो यस कर सकते हैं, नहीं है तो आप नो करेंगे। और एनओसी अगर आपके पास अवेलेबल होनी चाहिए अगर आप यहाँ पर एम्प्लॉयड कैंडिडेट हैं तो। इसके बाद फ्रेंड्स ये सिक्योरिटी कोड आपको यहाँ पर एंटर करना है, प्रीव्यू चेक करना है। प्रीव्यू चेक करने के बाद आप यहाँ से इसको डिक्लेयर करेंगे और सबमिट करेंगे। सबमिट करने के बाद एक रजिस्ट्रेशन पेज आपके सामने ओपन होगा और रजिस्ट्रेशन पेज फ्रेंड्स जो ओपन होता है उस रजिस्ट्रेशन पेज में आपको आपका रजिस्ट्रेशन आईडी मिल जाएगा और रजिस्ट्रेशन आईडी नंबर मिलने के बाद आपको फ्रेंड्स यहाँ पर जो इसका होम पोर्टल है यहाँ पर आना है और फी पेमेंट करना होगा। अगर फी पेमेंट आपका एप्लीकेबल नहीं है तो आपको यहाँ पर शो करेगा कि आप यहाँ पर एप्लीकेबल नहीं है फीस करने के लिए, आप डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। बाकी अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालिए, डिटेल्स आपकी यहाँ आ जाएंगी। मेक पेमेंट कीजिए और मेक पेमेंट फ्रेंड्स यहाँ पर आप किसी भी बैंक के credit card, debit card, net banking से कर सकते हैं। पेमेंट एक बार वेरीफाई हो जाएगा, इसके बाद ही आप अप्लाई ऑनलाइन वाले ऑप्शन पर जाएंगे। यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन नंबर देंगे, आपको यहाँ पर सर्किल सेलेक्ट करना है, जिस भी सर्किल के लिए अप्लाई कर रहे हैं, सबमिट करेंगे। आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगी, वो ओटीपी जाने के बाद आप उस ओटीपी को वेरीफाई करेंगे। ओटीपी वेरीफाई करने के बाद आपका जो ये फॉर्म है वो ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर फ्रेंड्स आंध्र प्रदेश की जगह मैंने दिल्ली में अप्लाई कर दिया है, तो फ्रेंड्स आप जो आगे की वीडियो देखेंगे वो दिल्ली वाला देखेंगे, प्रोसेस सेम रहेगी और उसमें फ्रेंड्स कोई भी दिक्कत आपको किसी भी स्टेप में नहीं आएगी। सेम जो प्रोसेस मैंने आप बताई है वही आपको फॉलो करते जाना है और डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना है, आपके एड्रेस को फिल करना है, आपके बोर्ड की डिटेल्स को फिल करना है और उसके बाद आपका फॉर्म का फाइनल प्रिंट आउट आप निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आप बात करते हैं इसमें लॉगिन करने की। ओटीपी वेरीफाई करने के बाद आप कैसे लॉगिन करेंगे और फॉर्म को फिल करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आप लॉगिन कर जाएंगे अपने पोर्टल पर और लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पर अपना door number, house number, apartment number जो भी आप लिखना चाहें वो आप लिख सकते हैं। आपका स्ट्रीट, आपके सिटी या विलेज, इसके अलावा आपका डिस्ट्रिक्ट या पंचायत जो भी आपका लगता है वो आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं।
इसके बाद फ्रेंड्स आपको देना होगा आपका पिन कोड और पिन कोड एंटर करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है present address and permanent address same का। सेम है तो सेम पर क्लिक कीजिए, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री कर सकते हैं। और अपने एड्रेस के एंट्री करने के बाद नीचे मिलता है क्वालिफिकेशन डिटेल सेक्शन। सबसे पहले आपको बोर्ड सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर देखिए बोर्ड के आपको अलग अलग स्टेट वाइज ऑप्शंस मिलते हैं। अब आपका जो भी स्टेट है उसके अकॉर्डिंग आपको ऑप्शंस मिलेंगे और ये आपकी जो मार्कशीट है उस पर फ्रेंड्स लिखा होता है कब आप पास आउट हुए हैं, आपका कौन सा बोर्ड है और कौन सा आपका सेशन है, वो आपको आपकी मार्कशीट के अकॉर्डिंग ही फिल करना होगा, क्योंकि हर स्टेट का अलग अलग है तो अलग अलग आपको यहाँ ऑप्शंस देखने को मिलेंगे और उसके अकॉर्डिंग जो आपके पास मार्कशीट है, सर्टिफिकेट है, उसके अकॉर्डिंग ही ऑप्शन को आप यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर है आपका रिजल्ट टाइप, तो आपका मार्क सिस्टम है तो आपका मार्क सिस्टम, सीजीपी सिस्टम है सीजीपी सिस्टम, जो भी आपके बोर्ड या फिर आपके यहाँ पर जो भी आप ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं उसके अकॉर्डिंग आपको ऑप्शंस यहाँ पर देखने को मिलेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको नंबर्स की एंट्री करनी है, तो आपको सब्जेक्ट वाइज आपके कितने कितने नंबर्स आए हैं वो आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। और ये एंटर करने के बाद नीचे आपको मिलेगा सेलेक्ट सब्जेक्ट का, तो आपके यहाँ पर थर्ड सब्जेक्ट कौन सी है, जो भी आपके पास ऑप्शन है वो आप यहाँ सेलेक्ट करेंगे और इसके नंबर्स की भी आप एंट्री यहाँ पर कर देंगे। यह एंट्री करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू यहाँ पर करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन है आपके डॉक्यूमेंट्स अपलोड का, और यहाँ पर देखिए जो भी आपको इस रेड स्टार लगा मिलेगा ये आपको अपलोड करना जरूरी है। यहाँ पर आपको फोटो अपलोड करनी है, सिग्नेचर अपलोड करना है, साइज आपको दिया गया है 50 केबी और सिग्नेचर का 20 केबी। इसके अलावा 10 का सर्टिफिकेट आप अपलोड करेंगे। अगर आपने स्टार्टिंग में बताया है कि आपने यहाँ पर इस एग्जाम को सप्लीमेंट्री के तौर पर पास आउट किया है तो आपकी जो सप्लीमेंट्री की मार्कशीट है एक है या दो है वो आप यहाँ अपलोड कर सकते हैं। इसके अलावा कंप्यूटर सर्टिफिकेट आपके पास होना ज़रूरी है, अभी नहीं है तो आप यहाँ पर इसको ब्लैंक छोड़ सकते हैं, पर बाद में आपको ये शो करना होगा। तो इसलिए फ्रेंड्स अगर आपके पास अभी अवेलेबल है अपलोड कीजिए, नहीं भी है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि मेरिट जो बनेगी वो सिर्फ आपके टेन की परसेंटेज के बेसिस पर बनेगी। तो आपको यहाँ पर अपने डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना होगा। अपलोड करने के बाद आपको नीचे ऑप्शंस मिल जाते हैं डिक्लेरेशन के, डिक्लेयर आपको करना होगा। ये सारे ऑप्शंस को आप डिक्लेयर करेंगे और डिक्लेयर करने के बाद आपको यहाँ से इसको कंटिन्यू करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स लास्ट में आपको यहाँ पर आपका कास्ट सर्टिफिकेट या ईडब्ल्यू सर्टिफिकेट का ऑप्शन भी मिलेगा। अगर आपका ओबीसी सर्टिफिकेट है तो सेंट्रल गवर्नमेंट का आपको सर्टिफिकेट यहाँ अपलोड करना है और ये भी आप जेपीजी फॉर्मेट में अपलोड करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन है आपका डिवीजन का। तो देखिए पांच ऑप्शन आपको मिलते हैं डिवीजन सेलेक्ट करने के। आप यहाँ पर चाहे तो एक कर सकते हैं, दो कर सकते हैं, चाहे तो पांच कर सकते हैं। तो आपके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर ऑप्शंस मिलेंगे। आपको बस यहाँ पर सबसे पहले डिवीजन सेलेक्ट करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको मिलेगा पोस्ट नेम, तो आपको पोस्ट यहाँ सेलेक्ट करनी है। ऐसे ही सेकंड डिवीजन आप सेलेक्ट करेंगे तो आप सेकंड डिवीजन सेलेक्ट कर सकते हैं, फिर तीसरा डिवीजन, और इस तरह करते हुए आपको मल्टीपल डिवीजन आपको यहाँ सेलेक्ट कर लेने हैं। मल्टीपल डिवीजन को सेलेक्ट करने के बाद आप इसको सेव एंड Print कर सकते हैं।
इसके बाद फ्रेंड्स आपका जो ये फॉर्म है वो कंप्लीटली सबमिट हो जाएगा और आप यहाँ पर इसका फाइनल प्रिंट आउट निकालकर अपने पास रख सकते हैं फ्यूचर यूज के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। और यहाँ पर आपका जो ये फॉर्म है वो कंप्लीटली सबमिट हो जाता है। तो फ्रेंड्स जैसे मैंने कहा दिल्ली जीडीएस का ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे फिल कर सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप मैंने आपको सारी प्रोसेस बताई है, शॉर्ट में कोशिश की है आपको सारे स्टेप की जानकारी दी जाए जैसे आप इस फॉर्म को फिल करें बिना कोई गलती किए। और इसके रिलेटेड मैंने डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल करा रखी है jobrasta डॉट कॉम पर। अगर आप एलिजिबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो फ्रेंड्स 27 जनवरी 2021 से 26 फरवरी 2021 तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। 10वीं क्लास वैकेंसी है, ऑल इंडिया वैकेंसी है, कोई भी इसमें आवेदन कर सकता है। और यहाँ पर जो भी डिटेल मैंने आपको प्रोवाइड की है, अगर आपको ये पसंद आई है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.